Hello and welcome back. I am Dr. Rahil Chaudhary, eye doctor, cataract and refractive surgeon. आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि अगर आप अपने चश्मा हटाने का operation latest laser technologies Contoura Vision या SILK से प्लान कर रहे हैं तो अब आपके हॉस्पिटल में कौन से कौन से टेस्ट होना जरूरी है जिससे हम श्योर हो पाए कि आपके लिए ऑपरेशन बिल्कुल सेफ रहेगा और पूरी लाइफ आंख में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आज की वीडियो में मैं आपको सारे टेस्ट दिखाने वाला हूं और थोड़ा सा उन टेस्ट के बारे में समझाने भी वाला हूं कि कौन सा टेस्ट किस वजह से किस ऑपरेशन के लिए करा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं, दिखाता हूं टेस्ट कैसे कैसे होते हैं। तो सबसे पहला टेस्ट जो करा जाता है उसको हम लोग कहते हैं रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन का मतलब होता है चश्मे के नंबर को बिल्कुल एक्यूरेटली निकालना। तो ये जो टेस्ट है हम दो तरह से करते हैं। एक हम नॉर्मल स्टेट में करते हैं जहां पे हम पेशेंट को बिठा के चार्ट दिखाते हैं और आंख में कुछ लेंसेज लगा के चेक करते हैं। फिर हम डायलेटेड भी करते हैं कि पेशेंट की आंख में कुछ दवाई डालते हैं और फिर से चश्मे का नंबर निकाला जाता है। और फिर एक ऑटोमेटेड मेथड होता है कि हम मशीन की हेल्प लेते हैं चश्मे का नंबर निकालने के लिए। तो ये जो आप दो मशीनें देख रहे हैं, इसमें ये जो मशीन है ये चश्मे का नंबर निकालती है। इसको हम लोग कहते हैं ऑटो रिफ्रैक्ट्रोमीटर या एआर। ये कंप्यूटराइज तरीके से चश्मे का नंबर निकाला जाता है। और दूसरी जो मशीन आप देख रहे हैं ये वाली, इसको हम लोग कहते हैं NCT, non contact tonometer. इसमें हम एक हवा का पफ निकलता है जिससे आंख का प्रेशर चेक करा जाता है। तो सबसे पहले ये दो चीजें आपकी चेक होती हैं। साथ ही साथ ये जो आप मशीन देख रहे हैं ये एक स्पेशल मशीन है जिसको Lensometer कहते हैं। इसमें हम जो आपकी चश्मे की पावर है, जो आप करंटली चश्मा पहन रहे हो, उसकी पावर निकाल सकते हैं। तो यहां पे हम चश्मा रखते हैं और स्क्रीन पे आ जाता है कि जो चश्मा आप पहन रहे हो उसकी क्या पावर है। तो यहां पे आपके मेन तीन टेस्ट होते हैं। एआर होता है, प्रेशर का टेस्ट होता है, रिफ्रैक्शन होता है, चश्मे का नंबर निकाला जाता है, चश्मे का नंबर भी डायलेटेड निकाला जाता है एंड नॉन डायलेटेड स्टेट में निकाला जाता है। इसके बाद हम नेक्स्ट रूम में चलते हैं और वहां पे और चेकअप्स होते हैं। नेक्स्ट अब जब हम इस रूम में आ गए हैं तो यहां पे जो भी आपके टेस्ट हो रहे हैं वो बेसिकली इस स्ट्रक्चर के लिए, जिसको हम कॉर्निया, काली पुतली या आंख का शीशा कहते हैं, उसके टेस्ट होते हैं।
इसके टेस्ट करना इसलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि दोनों कॉन्ट्यूरा वाला ऑपरेशन और SILK वाला ऑपरेशन, दोनों लेज़र ऑपरेशन आंख की काली पुतली पर करे जाते हैं। तो जब तक काली पुतली के टेस्ट बिल्कुल परफेक्ट नॉर्मल नहीं आते तब तक हम लोग ये ऑपरेशन नहीं करते, क्योंकि ये एक कॉस्मेटिक सर्जरी है। लोग शौक के लिए करा रहे हैं, अच्छा दिखने के लिए करा रहे हैं, गवर्नमेंट मेडिकल्स के लिए करा रहे हैं, तो हम कहीं भी इस सर्जरी में एक परसेंट रिस्क भी नहीं लेना चाहते। तो मैं थोड़ा सा दिखाता हूं इस रूम में कौन से कौन से टेस्ट होते हैं। सबसे पहला ये टेस्ट है जिसको हम लोग ऑक्यूलाइजर टेस्ट करते हैं, काली पुतली के कुछ मैप्स निकलते हैं इससे। फिर नेक्स्ट टेस्ट है जिसको हम लोग Topolyzer कहते हैं। नेक्स्ट टेस्ट है जिसको हम लोग कॉर्विस कहते हैं। उसके बाद जो टेस्ट होता है इसको हम लोग पेंटाकैम कहते हैं। उसके बाद जो टेस्ट होता है इसको आई ट्रेस कहते हैं, और जो सबसे लास्ट में टेस्ट करते हैं उसको स्पेकुलर कहते हैं। तो यहां पे आपके छह तरह के test, Oculyzer, Topolyzer, Corvis, Pentacam, eye trace and specular, ये वाले टेस्ट जो है हम इस रूम में करते हैं। इसके बाद हम जाते हैं ड्राई आईज को टेस्ट करने, क्योंकि ये ऑपरेशन आंख की काली पुतली पर हो रहा है, कॉर्निया पे हो रहा है, और इस ऑपरेशन का एक साइड इफेक्ट है कि आंखों में ड्राइनेस या सूखापन आता है दो से तीन महीने के लिए। तो अगर आपकी आंख में ड्राइनेस ज्यादा है तो भी ये ऑपरेशन हम लोग अवॉइड करेंगे। तो उसके लिए हम लोग ड्राई आईज को प्रॉपरली चेक करते हैं ड्राई आई लैब में। तो अब मैं आपको ड्राई आई लैब में ले जा रहा हूं और दिखा रहा हूं वहां पे कौन से कौन से टेस्ट करे जाते हैं। अब हम लोग आ गए हैं ड्राई आई लैब में। तो यहाँ पे आपके ड्राई आईज का सारा चेकअप होता है, और जैसे मैंने आपको बताया कि अगर ड्राई आईज ज़्यादा निकलती हैं तो फिर हम लेज़र ऑपरेशन प्रेफर नहीं करते, फिर हम आईसीएल से ऑपरेशन करते हैं। और अगर हमें लगता है कि ड्राइनेस मॉडरेट है तो थोड़ा सा हम पहले ड्राई आइज का ट्रीटमेंट कर देते हैं और फिर उसके बाद हम आपका लेज़र से चश्मा हटाते हैं। तो यहाँ पे मेनली आपके दो तरह के टेस्ट करे जाते हैं। इस टेस्ट का नाम है लिपी व्यू, जो जॉनसन एंड जॉनसन की एक मशीन है ड्राई आइज टेस्ट करने के लिए, और इस मशीन का नाम है टीयर चेक, जो ESW नाम की कंपनी बनाती है। ये कुछ कंपोनेंट्स चेक करती है ड्राई आइज के, और ये वाली मशीन कुछ कंपोनेंट्स चेक करती है ड्राई आइज के। तो यूजुअली ये दोनों टेस्ट आपके करे जाते हैं ड्राई आई स्टेटस को चेक करने के लिए। अब यहाँ पे आपके कुछ और कंफर्मेटरी टेस्ट होते हैं अगर प्राइमरी टेस्ट हमारे डाउटफुल आते हैं। तो यहाँ पे एक मशीन है, इसको एंटीरियन कहते हैं।
इसमें भी हम लोग पुतली की मैपिंग कर सकते हैं, लेकिन एक अलग टेक्नोलॉजी जिसको रे ट्रेसिंग टेक्नोलॉजी कहते हैं। साथ ही साथ हमारे पास दो मशीनें और है, I O L master 700 and Verion. तो कुछ जगह जहां पे एस्टिग्मेटिज्म डाउटफुल होता है, हमें कॉर्निया को चेक करना होता है, एक्सियल लेंथ, आंख की लंबाई को कभी-कभी चेक करना होता है, तो वो इन दोनों मशीनों के हेल्प से करा जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है आंख के पर्दे को चेक करना। तो अभी तक मैंने आपको बताया कि हम लोग आंख का सामने वाला हिस्सा सारा चेक कर रहे थे। अब हमें आंख का पीछे वाला हिस्सा भी चेक करना होता है कि आपका पर्दा बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए, पर्दे में कोई कमजोरी, लैटिस या होल नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए हम पर्दे को चेक करते हैं। अब पर्दे का चेकअप हम लोग मैनुअली भी कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको अभी दिखाया, पर्दे वाले डॉक्टर अपनी आंख के ऊपर एक इंस्ट्रूमेंट लगा के मैनुअली पर्दे को चेक कर रहे थे। और अगर हमें कहीं पे डाउट होता है तो स्पेशल मशीन्स होती हैं, जैसे इस मशीन को हम लोग कहते हैं स्पेक्ट्रालिस। तो इस मशीन में भी पर्दे की चेकिंग होती है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे पेशेंट की पर्दे की सारी स्कैनिंग हो रही है और चेकिंग हो रही है। तो मैनुअल तरीके से भी पर्दा चेक होता है और ऑटोमेटेड तरीके से भी पर्दा चेक होता है। और इन सारे टेस्ट के बाद अब पेशेंट डॉक्टर से मिलता है, जहां पे एक फाइनल स्लिट लैम्प टेस्ट को करा जाता है और फाइनल प्रोसीजर को फिर डिसाइड करा जाता है।